Hello friends, welcome back to E education channel. So आज का recruitment AI airport services limited के द्वारा जारी किया गया है, जिसमें कि एग्जीक्यूटिव है, Customer Service में रिक्रूटमेंट है, यूटिलिटी एजेंट के तौर पे रिक्रूटमेंट है, ऑफिसर्स के तौर पे रिक्रूटमेंट है। और इसमें जो है गाइस आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे और यहाँ पर रिक्रूटमेंट प्रोसेस आसान है, सिर्फ इंटरव्यू बेस्ड होगा, राइट। और यहाँ पर जो है आपको फॉर्म फिल करना है, मैं आपको फॉर्म दिखाऊंगा एंड then उस फॉर्म को फिल करके then फिर आपको कुरियर करना है। अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहे। तो चलिए देखते हैं vacancy and rest of others thing. तो यहाँ पर देखेंगे ये वैकेंसी जारी किया गया है A I airport A I airport service limited के द्वारा। और यहाँ पर देखेंगे डिप्टी ऑफिसर्स के लिए वन है and junior officer custom service में वन है, Customer Service एग्जीक्यूटिव में टेन है, और utility agent cum ramp driver के लिए चार है, हैंडीमैन के लिए सात है, हैंडीमैन वीमेन के लिए छः है। ये नंबर ऑफ वैकेंसी है आपका, राइट। सो अब इसमें देखेंगे गाइस कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो सबसे पहले डिप्टी ऑफिसर्स पैसेंजर वाला, राइट, जो ये जम्मू एयरपोर्ट पे आ, एयरपोर्ट पर आपका जो है जॉब लोकेशन होगा, जम्मू एयरपोर्ट। तो ग्रेजुएशन और 12 साल का जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए पैसेंजर हैंडलिंग का। बत्तीस हज़ार दो सौ सैलरी है, 50 मैक्सिमम एज दिया गया है, कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। दूसरा प्रोफाइल है जूनियर ऑफिसर Customer Service, इसमें जो है ग्रेजुएशन के बाद नाइन ईयर का जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए इन पैक्स हैंडलिंग, राइट। तो ये चीज़ें हैं। उनतीस हज़ार सात सौ साठ रुपये सैलरी है, सैंतीस एज रखा गया है। ओके, नेक्स्ट है आपका Customer Service एग्जीक्यूटिव, इसमें ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई एक्सपीरियंस इसमें नहीं है। चौबीस हज़ार नौ सौ साठ रुपये आपकी सैलरी है और अट्ठाईस जो है यहाँ पर ईयर मैक्सिमम एज दिया गया है। बट इसमें प्रेफरेंस उनको दिया जाएगा जिनको कि एयरलाइन में काम का कुछ एक्सपीरियंस अगर नहीं है तो डायरेक्टली वो अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश Hindi अच्छी होनी चाहिए। तो यहाँ पर utility agent cum ramp driver, tenth के बाद अगर आपके पास हैवी मोटर व्हीकल्स का you know licence है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इक्कीस हज़ार दो सौ सत्तर रुपये सैलरी स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट है हैंडीमैन हैंडी वीमेन, टेंथ के बाद जो है इंग्लिश लैंग्वेज आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए, Hindi और इंग्लिश और लोकल लैंग्वेज तो आपको आनी चाहिए ताकि आप पैसेंजर से बात कर सकें। अठारह हज़ार आठ सौ चालीस ये आपकी सैलरी स्ट्रक्चर है, राइट। अब आपको कुरियर कहाँ करना है, यहाँ पर देखिए second floor, second floor GSD building Air India complex terminal two I G I airport New Delhi double one double zero three seven पे आपको कुरियर करना है और टॉप पे लिख देना है कि पोस्ट अप्लाइड फॉर, किस प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, राइट। सो इस तरह आपको करना है। पाँच सौ रुपया जो है आपका यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी है और demand draft A I airport service limited के नाम पर बनेगा। Okay, so S C S T को कैंडिडेट एक्स सर्विसमैन के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया। अब मैं आपको फॉर्म दिखा देता हूँ जो कि आपको फिल करना है। ये है फॉर्म, यहाँ से स्टार्ट होता है, ये ऑफिस यूज़ के लिए है। यहाँ पर एप्लीकेशन स्टार्ट होता है। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स, किस प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, selection selected station Jammu, right. यहाँ पर पूरा डिटेल अपना जो है पर्सनल डिटेल आप यहाँ पर रखिएगा, राइट। उसके बाद यहाँ पर आपका जो है वर्किंग एक्सपीरियंस और एकेडमिक, ठीक है, एंड देन फिर जाके ये education qualification academic and then फिर लैंग्वेज, आप कौन कौन सा लैंग्वेज जानते हैं, एंड देन फिर यहाँ पर कोई वर्क एक्सपीरियंस एंड यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस एंड देन फिर जाके यहाँ पर जो है आपको 500 का डीडी देना पड़ेगा गाइस, राइट। इसी में आपको 500 का डीडी का देना पड़ेगा। ओके, सो पहले बना के और यहाँ पर जो है उसका डिटेल अपडेट कर दीजिएगा, है ना। सो यहाँ पर देख रहे हैं ये डीडी के लिए है specially. So good luck guys, मिलते हैं नए वैकेंसी के साथ। Thanks for watching this video, thank you.